हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope सब अच्छे होंगे। और आज हम करेंगे Nuclei का very very important and guaranteed question. Guys आपको पता नहीं है कि ये कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप ये क्वेश्चन किसी टीचर से दिखाते हो तो कहेगा कि हाँ एकदम परफेक्ट ट्रैक पे आप हो, ठीक है। तो गाइज इस क्वेश्चन का जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इसका आप लोग बेनिफिट उठा लीजिए, क्योंकि आप फिर से ट्वेल्थ का एग्जाम तो देने वाले नहीं हैं। तो गाइज आपको कोई ज़रूरत नहीं है इससे ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ने की, मैं एकदम साफ-साफ आपसे बोल रहा हूँ, ठीक है। तो बस अगर आप इतने भी क्वेश्चन कर लेते हो गाइज तो आप Nuclei से आराम से चार मार्क्स आपके अपने हाथ में आ जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी किसी भी तरह से, ठीक है। बस इतने ही क्वेश्चन पे फोकस करना, बार-बार इसी क्वेश्चन को रिवाइज करना। जो दूसरे भी क्वेश्चन होंगे वो भी इसी कॉन्सेप्ट पे बेस होंगे, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से करना, ठीक है। चलो क्वेश्चन को अच्छे से नोट डाउन करना, वीडियो को लास्ट तक देखना गाइज। देखो इस पहला क्वेश्चन है, इस टू दो प्रॉपर्टी बतानी है न्यूक्लियर फोर्स की। तो आप दो अगर पूछे तो दो लिखो, तीन लिखो, कोई वो नहीं है, आप जितना लिखना चाहो लिख सकते हो, ठीक है। पर जितना पूछे उतना ही करना बेटर है। तो अगर दो पूछे तो फर्स्ट की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स होता है वो न्यूक्लियर फोर्स होता है, ठीक है। फिर सैचुरेटेड फोर्स होता है एंड चार्ज इंडिपेंडेंट होता है। गाइस थर्ड पॉइंट ध्यान से सुनना, they are charge independent. ये चार्ज इंडिपेंडेंट होते हैं। इस पर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, लाइक रेशियो निकालने का दे दे कि 1.8 है इसका तो इसका रेशियो कितना होगा, अभी क्वेश्चन आगे आएगा। तो जो गाइज मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा इससे ज़्यादा एक्सटेंड कुछ मत करना प्लीज़, हाथ जोड़ रहा हूँ, आराम से फिजिक्स आपका निकल जाएगा, ओके। चलो next question is, two nuclei have mass number in the ratio of one ratio two, what is the ratio of their nuclear density. तो गाइस देखिए न्यूक्लियर डेंसिटी को डिनोट करते हैं एफ से, तो मा-, इस, इसका फॉर्मूला होता है mass of nucleus upon volume of nucleus. तो कभी भी न्यूक्लियर डेंसिटी जो होता है वो मास नंबर से फ्री होता है, इंडिपेंडेंट होता है। तो उसका क्या होगा, the ratio of density will be one by one ratio one, okay guys देखिए यहाँ पे क्या होता है कि वन रेशियो टू की जगह पे आपको two point, uh, two ratio eight, three ratio eight, four ratio eight, ऐसे आपको कंफ्यूज करने के लिए बहुत सारे क्वेश्चन रखे गए हैं, ठीक है। तो, अ, अगर वैल्यू चेंज करें तो आपको घबराना नहीं है कि ये क्या दे दिया, ठीक है। बस इतना ध्यान रखिए कि न्यूक्लियर डेंसिटी हमेशा मास नंबर से इंडिपेंडेंट होता है, तो उसका रेशियो वन रेशियो वन होगा। लाइक ऐसे क्वेश्चन पूछता है, देख लीजिए मैं करा दे रहा हूँ। देखो common question and confusing question, question वही था, कॉन्सेप्ट सब कुछ वही है, बस क्या है one ratio eight value change, two ratio five value change, one ratio three value change, बस कुछ नहीं करना है इसमें। बस इसमें बस एक लाइन में आंसर लिखना है। न्यूक्लियर डेंसिटी जो होता है भैया वो मास नंबर से इंडिपेंडेंट होता है, इसलिए इसका रेशियो वन रेशियो वन आप आंसर लिख सकते हो, ठीक है। तो मैं आ, आप टेंशन बिल्कुल ना लो, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं सारी चीज़ें आपको करा रहा हूँ, आप बस रास्ता मैं दिखा रहा हूँ, आप बस चलते जाओ, रिजल्ट आपके सामने आएगा, ठीक है, घबराओ मत। फिर nuclear density is independent of mass number, nuclear density जो होता है वो मास नंबर से इंडिपेंडेंट होता है, so the ratio will be one ratio one, सबका आंसर वन रेशियो वन होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा तो रट लो, कोई ज़रूरत नहीं यार, आराम से, इतना टफ नहीं है, एक लाइन का आंसर है, ठीक है।
इससे ज़्यादा प्लीज़ बुक में बहुत सारे, मुझे पता है कि बहुत सारे Nuclei पे क्वेश्चन भी होंगे कि ये न्यूक्लियर अल्फ़ा बीटा ऐसे ब्रेक होगा तो क्या बनेगा, फिर क्या निकलेगा। गाइज नहीं आएगा, वो नहीं आएगा, दो साल से आ रहा है, अब नहीं आएगा, ठीक है। अब जो क्वेश्चन बचे हुए यार, हर क्वेश्चन हर साल थोड़ी आते हैं। कुछ ये क्वेश्चन आप आज से दो साल पहले इतने बार आए हैं गाइज, आप प्रीवियस टेन ईयर उठा के देखना, तो वो दो साल पिछले साल आ, आ चुका है क्वेश्चन। वो जितने भी आप ब्रेकिंग डाउन वाले क्वेश्चन होते हैं कि ये यूरेनियम है, ब्रेक होगा तो कितना क्या क्या बनेगा, फिर ऐसे रिएक्शन चैन रिएक्शन वाले क्वेश्चन, तो उसको आप पे बिल्कुल फोकस नहीं करना है। बस जो क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ बिलीव करो इस पर और आराम से बस इतना समझ के चलो, आराम से आपका फिजिक्स निकलेगा, ठीक है। बाकी जितना मैं स्ट्रेटजी बताया हूँ कल की वीडियो में जाकर देखना, उसके बाद से आपका सब क्लियर हो जाएगा। Next question is what is the relation between decay constant और mean life of radioactive nucleus, ठीक है यार। तो relationship between decay constant and mean life, tau equal to one by lambda. देखो ये क्या है, टाउ, ठीक है, equal to one by lambda और mean life one by decay constant. एक लाइन का आंसर है, ठीक है, इसमें कुछ करना नहीं है, बस लिखना कि टाउ जो होता है वो वन बाई लेमड़ा के इक्वल होता है या मीन लाइफ होता है वन बाई डी के कॉन्स्टेंट। बस जो आंसर यहाँ पे मैं लिखा रहा हूँ लिख लो इसको अच्छे से आराम से धीरे। अभी मैं बताऊंगा गाइज कि फिजिक्स Chemistry बायो को अभी कैसे पढ़ना, ठीक है। अभी मैं आगे बताऊंगा कि अभी पेपर को लेके क्या चल रहा है, फिर उस, उसमें कैसे टेकल करें, अभी सब मैं आपको कुछ बहुत चीज़ें बताना है, आप वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको सब पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसको लिख लेना, one tau equal to one by lambda, mean life equal to one by decay constant, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक दो एक नंबर में पूछते हैं ये। देखो गाइस अभी क्या है, पेपर का ट्रेंड पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, पर आप अब मुझ पर भरोसा करते हो, बुरा मान, मतलब अगर बोल दो ना यार कि पेपर होगा तो बच्चे बुरा मान जा रहे हैं। अगर टेक्निक मतलब एकदम जो सही बात है, जो मतलब दिख रहा है कि होगा, तो बच्चे बुरा मान जा रहे हैं। यार अगर सोचो कोरोना नहीं रहता तो क्या पेपर नहीं देते? देते ना, तो समझो नहीं है कोरोना भाई, समझो नहीं है। तो बस अभी सिचुएशन को देखते चलो, अगर सिचुएशन बिगड़ेगा तो पेपर नहीं होगा, कैंसिल होगा। सिचुएशन अच्छा होता जाएगा तो पेपर आपका गाइज होगा। आप नॉर्मली ऐसे सोचो ना, जेन्युइन जो चीज़ें हैं, ठीक है। चलो next question is define the activity of given radioactive substance. Activity of radioactive substance को डिफाइन करना है और इसका एसआई यूनिट क्या होता है, बेकराल होता है, बी क्यू से डिनोट करते हैं। और इसको डिफिनीशन इसका है, the activity of radioactive substance is defined as the rate of disintegration of substance. बस क्वेश्चन से आंसर निकाल लेना, आगे बस लिखना rate of disintegration of the substance, rate of disintegration of substance, that's it, ठीक। The activity of radioactive substance is define as the rate of, बस उसका रेट पता कर, हो, करना होता है कि डिसइंटीग्रेशन कितना हुआ है एक पर्टिकुलर टाइम पे, ठीक है। इसका यूनिट है एसआई यूनिट हो, वो है becquerel, B E C Q U E R L, बहुत इंपॉर्टेंट एसआई यूनिट है मॉडर्न फिजिक्स से, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रट लो इसको। हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देखो गाइज ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर पा-, ये बहुत मतलब मैं VVIP इस पे लगा सकता हूँ क्योंकि ये न्यूक्लियर एनर्जी के रिलेटेड ग्राफ रिलेटेड क्वेश्चन है तो बहुत इंपॉर्टेंट है, 5 नंबर में डायरेक्ट पूछता है अगर बड़े क्वेश्चन मॉडर्न फिजिक्स से उठाते हैं तो, ठीक है। तो draw a plot of binding energy per nucleon as a function of mass number for a large number of nuclei two A, उसका atomic number A four two forty. How do you explain the constancy of binding energy per nucleon in the range 30, उसका atomic number 170, using the property that nuclear force is short range, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले आपको लिखना है the constancy of the binding energy in the range 30, hmm, A उसका atomic number 170 is consequence of the fact that the nucleus force is short range, ठीक है। न्यूक्लियर फोर्स शॉर्ट रेंज, वही न्यूक्लियर फोर्स की प्रॉपर्टी यहाँ पे लिखनी है आपको। If a nucleon can have a maximum of P neighbours within the range of nuclear force, its binding energy would be proportional to P. Since post, most of the nucleons in a large nucleus reside inside it and not on the surface, ठीक है। तो इतना लिखने के बाद आप क्या कर रहा, एक बड़ा सा आपके बुक में मॉडर्न फिजिक्स के बुक वो उठाना, यूनिट उठाना, न्यूक्लियाई चैप्टर, उसमें देखना एक ग्राफ होगा बड़ा सा, हम्म, तो उसको आप रट लेना कैसे कैसे उसको नेमिंग की गई है। अभी मैं ट्रिक भी बता रहा हूँ कि उसको कैसे लर्न किया जाता है, ये आप अच्छे से वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लेना आंसर को, ठीक है। फिर उसके बाद से जस्ट उसके आगे से लिखना है the change in binding energy per nucleon would be small, the binding energy per nucleon is a constant and is approximately equal to P K, ठीक। The property that given nucleon influence only nucleons close to it is referred to as saturation property of the nuclear force. देखो गाइज ये थोड़ा बड़ा आंसर है, 5 नंबर में पूछता है, क्या कर सकते हो, 5 नंबर आप यहाँ से उठा सकते हो अगर आप इसको समझ लो तो। देखो कोई ज़रूरी नहीं है कि ये जो मैं आंसर लिखवा रहा हूँ यही एकदम लिखो, इसको आप समझ के भी लिख सकते हो। देखो अब मैं पढ़ा तो सकता नहीं हूँ इतना, 15 से 20 मिनट में आपको न्यूक्लियस पूरा चैप्टर पढ़ा नहीं सकता हूँ, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्लीज़ आप इसको नोट डाउन कर लो और इसको यार 2 बार 3 बार देखो, ठीक है। पकड़ने की कोशिश करो कि ये आंसर में क्या क्या रहा है, ठीक है। उसको हिंदी में समझ लो कि yes what is, uh, what is the core concept of the answer. उसके बाद से उसको आप आराम से 2-3 बार रिवाइज करो, अपने आप तैयार हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ओके। फिर, अ, इस, इसके बाद से जैसे आपका इतना हो जाता है, हम्म, फिर उसके बाद से वो न्यूक्लियर बाइंडिंग पर एनर्जी, अ, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन वाला आपको डायग्राम ड्रॉ करना है। बड़ा सा एक डायग्राम है, ऐसे करके है, बुक खोलना, बुक में देखना, ऐसे करके एक चार्ट होगा, ठीक, डायग्राम का। Binding energy per nucleon M A V, mass electron volt, ठीक है। देखो कैसे होता है इसको, देखो 0 50 100 100 150 200 ऐसे नीचे इधर से मास नंबर इसका इतना तक कर लेना, फिर उसके बाद से जो मास इलेक्ट्रॉन वोल्ट है 2 4 6 8 10 उधर कर लेना। फिर देखो इसका एक ट्रिक है, हलीना, हम्म, ऐसे लर्न कर लो, ह लीना, तो दो एच ह एच एच ह, फिर उसके ऊपर जस्ट क्या है एल आई ली, उसके बाद से क्या है ना एन न, तो हलीना, हलीना ऐसे हो गया। फिर उसके बाद से आज देखो, जहाँ ओ एन के बाद जहाँ ओ लिखोगे उसके जस्ट अपोजिट में एक और ओ, बीच में सी, सी ओ हो। कोऑर्डिनेटर आपके स्कूल में होते हैं ना यार, तो ऐसे आप मतलब कोई भी ट्रिक लगा के यूज़ कर लो। मैं ऐसे लर्न किया था, मैं बता दे रहा हूँ। हलीना, हलीन, हलीना ओ कॉस, ऐसे कॉस, ठीक है, सी डबल ओ, फिर एस थर्टी टू नंबर पे है कॉस, ऐसे करके मैं मतलब आप कोई भी ट्रिक लगा के यूज़ कर सकते हो, कोई उसमें वो नहीं, आपको जैसे मतलब कंफर्टेबल लगे। तो मैं तो कहूँगा हलीना, फिर उसके बाद से C double O S F E, ऐसे करके लर्न कर लेना, ओके। फिर उसके बाद से उसके जस्ट उसको ड्रा करने के बाद से आपको न्यूक्लियर फोर्स के प्रॉपर्टी जस्ट उसके आगे लिखनी है कि न्यूक्लियर फोर्स जो होता है वो शॉर्ट रेंज फोर्स होता है, इन चार्ज इंडिपेंडेंट होता है, ठीक। और उसके बाद से आ, a nucleon is under the influence of only some its of neighbors with which come within the range of the nuclear force. If a nucleon can have a maximum of p neighbors, ठीक है गाइज, आप ये लिखते चलना आंसर, ठीक है। वीडियो को पॉज कर लेना, आंसर लिखते जाना। एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, देखो अभी एग्जाम का एग्जाम ये मत सोचो कि एग्जाम होगा कि नहीं होगा, अभी बस इतना ध्यान दो कि हल्का हल्का धीरे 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 पढ़ते चलो आप, ठीक है। एग्जाम होगा तो देना, नहीं होगा तो कोई टेंशन नहीं है, पढ़ा हुआ कभी बेकार नहीं जाता है, ठीक है। आप आराम से पढ़ते चलो, होगा तो हम देंगे, नहीं होगा तो और अच्छी बात है। फिर देखो यार, फिजन और फ्यूजन के बारे में डिस्टिंग्विश पूछेगा तो फिजन टूटना, फ्यूजन जोड़ना। आप आंसर लिखना, मैं कुछ बता रहा हूँ, उसको ध्यान से सुनना। क्या करो, देखो अभी क्या है कि अभी आपको पता नहीं है कि एग्ज़ाम आपको देना है कि नहीं देना है, ओके। तो अभी क्या कर सकते हो कि पढ़ने का तो बिल्कुल मन नहीं कर रहा होगा कि मतलब क्या करें, मजबूरी में ये देख रहे होगे या कर रहे होगे, मैं जानता हूँ मन तो मैं समझ सकता हूँ आपकी प्रॉब्लम, मन नहीं कर रहा होगा, पर गाइस अपने आप को थोड़ा सा संभालो, ओके। पेपर हम कह नहीं सकते हैं होगा कि नहीं होगा, पर मुझे जहाँ तक एक्सपीरियंस है, मैं जहाँ तक बता सकता हूँ, पूरा आपका सिच-, पेपर सिचुएशन के ऊपर डिपेंड है गाइस। कोई भी जितने भी यूट्यूबर दस दिन, एक दिन में दस वीडियो निकालते हैं ना कि cancel, breaking news, good news, ये वो फालतू चीज़ें, उस सबसे बचो आप, ठीक है। पेपर अगर होगा तो आपको पता चल जाएगा यार, क्यों परेशान होते हो। तो अभी क्या है कि अब क्या करो, आराम से तीन, देखो फिजिक्स Chemistry बायो, मैथ से हो तो फिजिक्स Chemistry मैथ, ये तीन ही सब्जेक्ट आपके असली परसेंटेज उठाते हैं, ठीक है। तो क्या करो, तीन सब्जेक्ट को बस एक घंटे दो, ठीक है। एक घंटा फिजिक्स को, एक घंटा Chemistry, एक घंटा बायो, और पूरा सब कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मान लो सुबह में एक सब्जेक्ट, सुबह जब भी उठते हो उसको लेके और दस बजे के बीच में एक सब्जेक्ट एक घंटा कोई प्यार से मन से पढ़ लो, ओके। ये रेडियो एक्टिव लॉ है, बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है गाइस, पाँच नंबर में पूछ देगा डायरेक्ट, तो आप इसको अच्छे से नोट डाउन करना, मैं आपको कुछ बता रहा हूँ आपको। तो क्या करना गाइस, दस बजे के पहले एक सब्जेक्ट निपटा दो कैसे भी करके, फिजिक्स Chemistry मैथ एक सब्जेक्ट जो आपको कंफर्टेबल लगे, मजे मजे में आराम से प्रीवियस ईयर ही बस करना, ज़्यादा कॉन्सेप्ट मत पढ़ना, जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ बस उसको ही एक घंटे तक देख के रटते रहना।
उतना हो जाएगा आपका एक सब्जेक्ट आराम से आप पढ़ लिए दिन का, ठीक। फिर उसके बाद से दस बजे से लेके गाइस, दस बजे से लेके तीन बजे के बीच में या चार बजे, दस बजे से लेके चार बजे के बीच में, हाँ चलो चार बजे, ठीक है, क्योंकि बहुत गर्मी उर्मी है अभी इधर, तो बारह दो बजे तक बहुत गर्मी होती है, तो तीन से चार या मतलब दस से लेके चार बजे के बीच में एक सब्जेक्ट पढ़ लो, लाइक Chemistry हो गया या मैथ हो गया या बायो, मतलब जो भी कंफर्टेबल लगे। छः से लेके दस के बीच में एक सब्जेक्ट, एक घंटा बस, ज़्यादा एक घंटा से ज़्यादा बिल्कुल मत पढ़ना, ठीक है। फिर दस बजे से लेके तीन से चार बजे के बीच में कोई एक, एक सब्जेक्ट ख़त्म कर दो, ठीक, दो सब्जेक्ट हो गया। फिर उसके बाद से आराम से मस्ती करो, घूमो फिरो, मोबाइल चलाओ, जो मन करे वो करो गाइस, परेशान ना हो बिल्कुल, ठीक है, थोड़ा भी टेंशन ना लेना। पेपर इस बार टफ नहीं आएगा, बहुत ही पिद्दी सा पेपर आएगा। और ये भी आप इतना करके जाते हो तो पूरा फोड़ क्या हो गया, ये मैं आपके साथ हूँ, मैं आप पूरा गारंटी लेके बोल रहा हूँ इसको, ठीक है। तो आप आराम से दो सब्जेक्ट आपका हो गया। फिर उसके बाद से सोने से पहले, जब भी आप सो रहे हो, कितने बजे भी सो, ठीक, सोने से पहले आप आराम से एक सब्जेक्ट पढ़ लो, जो भी आपको मतलब अच्छा लगे, ठीक है, आराम से। उसके बच रहा है क्या, इंग्लिश, हिंदी, फिजिकल, जिसका कंप्यूटर है कंप्यूटर। तो गाइज ये सब्जेक्ट हमें तब पढ़ना है जब हमारा डेट शीट कंफर्म हो जाएगा कि येस अब हमारा पेपर होगा, तो बस हम इनको एग्ज़ाम के यार एक बहुत टाइम मिलेगा आपको पढ़ने के लिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कल से ही एग्ज़ाम चालू हो जाएगा। ये ग्राफ बना लेना थोड़ा टफ लगेगा, लेकिन कुछ है नहीं इसमें, बस मार्किंग है, कर लो, दे, देखो कैसे करना है इसको, ठीक है। तो जब ऑफिशियल नोटिस आएगी कि हाँ एग्ज़ाम होगा, तभी हम इंग्लिश, फिजिकल, हिंदी या कंप्यूटर जो भी आपका है तभी हम पढ़ना शुरू करेंगे। लेकिन गाइस फिजिक्स, Chemistry, बायो या मैथ आपका है अगर, तो इसको बस एक एक घंटा, चौबीस घंटे का बस तीन घंटा ही इसको दो, ठीक। बाकी आराम से, आराम से नॉर्मली जैसे आप रहते हो ऐसे रहो, कोई भी स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। तो फिजिक्स, Chemistry, बायो को एक एक घंटा, एक घंटा सो के जैसे सुबह उठ रहे हो दस बजे के बीच में निपटा दो। फिर दस से लेके चार बजे के बीच में कोई एक घंटा पकड़ो, उसमें उसको वहाँ पे ख़त्म कर दो। फिर सोने से पहले एक सब्जेक्ट ख़त्म कर दो, बस आराम से मज़े लेते रहो। पेपर होगा तब भी खुश रहो कि चलो हमारा तो तैयार है भाई, हम, हम एकदम रेडी हैं। पेपर नहीं होगा फिर भी न्यूट्रल रहो, ठीक, चलो भाई क्या हो गया, मेरा क्या जाता इसमें, मेरा क्या जाता, ठीक। तो अब, अब ये चैप्टर एकदम कम्प्लीटली कंप्लीट हो गया गाइस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको। कोई भी रेलेवेंट क्वेश्चन फटफट इधर उधर से मत उठा लेना कि ये है चैन रिएक्शन में ये टूटेगा तो वो बनेगा, ये सब फालतू मत छूना प्लीज़, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर सेमीकंडक्टर की कल आ जाएगी, अभी Chemistry की Strategy Video Upload करनी है, आज कर दूँ सात बजे या कल करूँ, कमेंट सेक्शन में आप बताना मुझे, ठीक। और अगर आपको कोई पर्सनल प्रॉब्लम हो गया तो गाइज प्लीज़ आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। Okay, bye bye.